जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग English class 11 English core का मॉडल क्वेश्चन पेपर देखने वाले हैं, जो कि जैक द्वारा जारी किया गया है। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरा एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप Class 11 बोर्ड में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो आप इस मॉडल सेट को अच्छे ढंग से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि इससे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन भिड़ने का चांस रहता है। तो अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि कितना क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है। यहाँ पर जो क्वेश्चन आप लोगों को पूछा गया है वो 40 पूछा गया है और एक क्वेश्चन का मार्क्स एक नंबर रहेगा और टोटल जो मार्क्स रहेगा वह 40 रहेगा। दोस्तों, अब वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, read the following passage carefully and answer the question from 1 to 5। 1 से 5 तक इसी पैसेज से आप लोगों को क्वेश्चन का आंसर देना है। ये वाला पैसेज जो है आप लोग अच्छे ढंग से पढ़ लीजिएगा, हम सिर्फ इसका आंसर बताएंगे। तो आइए हम लोग इसका क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। फर्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, who defeated the tyrant king of Yemen. जो यमन के राजा तानाशाह को किसने हराया था। यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो सी हो जाएगा, Hatim Tai grand great grandfather. Next 2 number हम लोग देखते हैं दोस्तों, Hatim Tai was the king of. Hatim Tai जो थे वह कहाँ के राजा थे। यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी हो जाएगा, यमन। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, what happened after Hatim Tai was born. जब हातिम ताई जो थे जन्म लिए थे तब क्या हुआ था। तो यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी हो जाएगा, he refuse to take his feed. Next हम लोग देखते हैं दोस्तों, who were called to study the birth chart of Hatim. Hatim के जन्म चार्ट का अध्ययन करने के लिए किसे बुलाया गया था। तो यहाँ पर जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, ए में दिया हुआ है डॉक्टर्स, बी में दिया हुआ है मिनिस्टर्स, सी में दिया हुआ है नर्स, डी में दिया हुआ है एस्ट्रोलॉगर्स। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो डी हो जाएगा, एस्ट्रोलॉगर, मतलब साधु लोगों को बुलाया गया था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों 5 number, who took the charge of all the children born on the same day as Hatim. Hatim के साथ एक ही दिन जन्म लेने वाले बच्चे की जिम्मेदारी कौन संभाली थी, मतलब कौन लिया था। यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो डी हो जाएगा, हातिम ताई फादर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, अब 6 नंबर से आगे जो क्वेश्चन पूछा गया है वो पूछा गया है ग्रामर से। अब हम लोग 6 नंबर देखते हैं दोस्तों, abbreviation are fairly use in. Abbreviation जो है फेयरली कहाँ पर यूज किया जाता है। तो यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो सी हो जाएगा, नोट मेकिंग। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों 7 number, which of the following is a not part of summary writing. इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो समरी राइटिंग का पार्ट नहीं है। यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी हो जाएगा, exact word from the text. Next हम लोग देखते हैं दोस्तों 8 number, what is written at the beginning of the letter. Letter के बिगनिंग में, आर्टिकल के बिगनिंग में क्या चीज लिखा हुआ होता है। यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी हो जाएगा, टाइटल। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, article are not meant for लेख किसके लिए नहीं है। इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो लेख किसके लिए नहीं है। तो यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो सी हो जाएगा, लॉ बुक्स। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों 10 number, which of the following is a not component of a letter to editor. इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो लेटर टू एडिटर का कंपोनेंट नहीं है। यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ए हो जाएगा, टाइटल।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, in report writing narration of the event is always written in. Report writing में नरेशन का जो इवेंट होता है वह किस फॉर्म में लिखा हुआ होता है। यहाँ पर जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, ए में दिया प्रेजेंट फॉर्म, बी में दिया सिंपल फ्यूचर फॉर्म, बी में दिया इमीडिएट पास्ट फॉर्म और डी में दिया हुआ है प्रेजेंट कंटिन्यूअस फॉर्म। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी हो जाएगा, इमीडिएट पास्ट फॉर्म। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, we should not included in the blanks in report writing. हम लोग जो है किस चीज़ को रिपोर्ट राइटिंग में इंक्लूड नहीं करते हैं। तो यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ए हो जाएगा, पर्सनल कमेंट्स। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, थर्टीन से लेकर एटीन तक जो है वह ग्रामर सेक्शन ही है। तो यहाँ पर जो आप लोगों को भरना है वहाँ सूटेबल वर्ड थर्टीन से लेकर थर्टीन में भरना है। यहाँ पर जो थर्टीन में बोल रहा है दोस्तों, many teachers complain about their student days. तो यहाँ पर जो है सूटेबल वर्ड क्या होगा। तो यहाँ पर जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, ए में दिया हुआ है दैट, बी में दिया हुआ है दिस, सी में दिया हुआ है दिस, डी में दिया हुआ है दोज. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी हो जाएगा, दिस. नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, Ravi is not at home, he fill the blanks out playing football. मतलब रवि जो है वो घर में नहीं है, वो फुटबॉल खेलने के लिए गया है। यहाँ पर जो इसका सूटेबल जो वर्ड हो जाएगा वो यहाँ पर हो जाएगा ए, ऑप्शन ए जो है वह करेक्ट आंसर हो जाएगा इज. फिफ्टीन नंबर हम लोग देखते हैं दोस्तों, if I were you I fill the blanks not do it. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी हो जाएगा कैन. नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, choose the grammatically correct sentence for the given jumble word. यहाँ पर एक जंबल वर्ड दे दिया गया है और आप लोगों को यहाँ पर सही करके लिखना है। तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी हो जाएगा, every man is accepted to do his duty. Next हम लोग देखते हैं दोस्तों, which one of the following sentence is in the passage passive voice. इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो पैसिव पैसिव वॉइस में है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो डी हो जाएगा, the room was cleaned by Sudhanshu. Next eighteen number देखते हैं दोस्तों, the correct passive voice of the librarian give me a give me book. इसका जो है द करेक्ट पैसिव वॉइस को यहाँ पर लिखना है। तो यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ए हो जाएगा, I was given a book by the librarian. Next हम लोग देखते हैं दोस्तों, what were the children taught at the village school. Village school में बच्चे लोगों को क्या पढ़ाया जाता था। तो यहाँ पर जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, ए में दिया प्रेयर, बी में दिया हुआ साइंस, सी में दिया हुआ अल्फाबेट, डी में दिया हुआ है बोथ ए एंड सी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ए हो जाएगा प्रेयर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, what would the author grandmother feed the sparrow with. लेखक की दादी चिड़ियों को क्या खिलाती थी। तो यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ए हो जाएगा ब्रेड। नेक्स्ट हम लोग ट्वेंटी वन नंबर देखते हैं दोस्तों, Khushwant Singh grandfather was an old man who used to wear. Khushwant Singh के जो ग्रैंडफादर थे वो बहुत बूढ़े बूढ़े थे, लेकिन वह क्या पहनते थे ये आपको बताना है। तो यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी हो जाएगा, बिग टर्बन। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, the length of the wave breaker was, length जो है वेव ब्रेकर का कितना था। यहाँ पर जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, ए में दिया हुआ है ट्वेंटी थ्री मीटर्स, बी में दिया हुआ है ट्वेंटी मीटर्स, सी में दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव मीटर्स, डी में दिया हुआ है नन ऑफ दीज. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ए हो जाएगा ट्वेंटी थ्री मीटर।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, what was the Wu Dazi last painting. Wu Dazi का जो लास्ट पेंटिंग था वो क्या था? यहाँ पर जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, ए में दिया हुआ है a painting of fly, B में दिया हुआ है a painting of a women, C में दिया हुआ है a painting of a landscape, D में दिया हुआ है नन ऑफ these. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो सी हो जाएगा, a painting of landscape. Next हम लोग देखते हैं दोस्तों 24 number, who discovered Tustumb. Tustumb जो है वह किसके द्वारा डिस्कवर किया गया था? यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो डी हो जाएगा, हॉवर्ड कार्टर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, the cardboard shows the picture of. Cardboard किस चित्र को दिखाता है? तो यहाँ पर जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, ए में दिया हुआ है टू स्कूल गर्ल्स, बी में दिया हुआ है टू नेबर्स, सी में दिया हुआ है टू रियल सिस्टर्स, डी में दिया हुआ है poet's mother and her two cousin. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो डी हो जाएगा, poet's mother and her two cousins. Next हम लोग देखते हैं दोस्तों, what is the meaning of the phrase poem of the earth. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी हो जाएगा, rain gives the same pleasure to the earth as the poem gives to humans. Next हम लोग देखते हैं दोस्तों, which months of the year is described in the poem the Lermontov. Lermontov poem में वर्ष के किस महीने को डिस्क्राइब किया गया है? तो यहाँ पर जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, ए में दिया हुआ है मार्च, बी में दिया हुआ है जुलाई, सी में दिया हुआ है सितंबर, डी में दिया हुआ है नवंबर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो सी हो जाएगा, सितंबर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, what is hidden in an infant's face. शिशु के चेहरे में क्या छिपा हुआ होता है? तो यहाँ पर जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, ए में दिया हुआ है इनोसेंस, बी में दिया हुआ है कटनेस, सी में दिया हुआ है ब्यूटी, डी में दिया हुआ है लॉस्ट चाइल्डहुड। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो डी हो जाएगा, लॉस्ट चाइल्डहुड। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, according to the poem fathers to son who have lived in the same house for a years. Poem के हिसाब से फादर टू सन जो एक पोएम है उसके पोएम के हिसाब से जो उस घर में लंबे समय तक जो रह रहे हैं लोग, वो लोग किसके साथ रह रहे हैं? तो यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी हो जाएगा, father and the son. Next हम लोग देखते हैं दोस्तों, सेंसुई लिटरेसी मीन्स, मतलब इसका मतलब आपको बताना है। यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ए हो जाएगा, माउंटेन वाटर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, Taplow is a boy of. Taplow जो था वह कितने साल का था, लड़का था, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, ए में दिया हुआ है ट्वेल्व ईयर्स, बी में दिया हुआ है फोर्टीन ईयर्स, सी में दिया हुआ है सिक्सटीन ईयर्स, डी में दिया हुआ है एटीन ईयर्स। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो सी हो जाएगा, सिक्सटीन ईयर्स। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, professor Gaitonde entered Forbes building to meet his friend. मतलब जो है गैन प्रोफेसर गैनटोंडे जो है वह बिल्डिंग में इंटर करते हैं किससे मिलने के लिए। यहाँ पर जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, ए में दिया हुआ फ्रेंड, बी में दिया हुआ वाइफ, डी में दिया हुआ डॉटर, डी में दिया हुआ सन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो डी हो जाएगा, सन।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, where did the narrator Nick Middleton meet Narbo. Narrator जो है मिड-, निक मिडिलटन नार्बो से कहाँ पर मिले थे? तो यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो सी हो जाएगा डार्चिन। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों 34 number, what was Murad's desire. मुराद का जो डिजायर था वो क्या था? तो यहाँ इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो सी हो जाएगा to ride a horse. Next हम लोग देखते हैं दोस्तों, the narrator daughters of mister S visit the address dot. Narrator का जो डॉटर है मिस्टर एस जो है वह क-, किस एड्रेस पर विजिट की थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ए हो जाएगा number 46 Marconi street. Next हम लोग देखते हैं दोस्तों, where did Ranga go to study. Ranga जो है पढ़ने के लिए कहाँ जाता था? तो यहाँ पर जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों चेन्नई, मैसूर, सी में दिया हुआ बेंगलुरु, डी में दिया हुआ मुंबई। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो सी हो जाएगा बेंगलोर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों 37 number, who was Stein's history teacher. Stein का हिस्ट्री का टीचर कौन था? यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो सी हो जाएगा मिस्टर ब्राउन। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों 38 number, fill the blanks was strong and domination, मतलब मजबूत और हावी कौन था? यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ए हो जाएगा मिसेस फिट्ज़गेरल्ड। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों 39 number, Shahid suffered of which disease. Shahid जो था वह किस डिजीज से पीड़ित था? तो यहाँ पर जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों ए में दिया हुआ है मलेरिया, बी में दिया हुआ है टाइफाइड, सी में दिया हुआ है टीबी, डी में दिया हुआ है कैंसर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो डी हो जाएगा कैंसर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों last question, who was Andrew Manson. Andrew Manson जो थे वह कौन थे? यहाँ पर जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों ए में दिया हुआ है टीचर, बी में दिया हुआ है अ डॉक्टर, सी में दिया हुआ है अ पोस्ट मास्टर, डी में दिया हुआ है अ पायलट। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी हो जाएगा अ डॉक्टर। तो दोस्तों आज का वीडियो में बस इतना ही, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.